आईपीएल के अठारहवें सीजन के लिए नीलामी प्रतिक्रियाएं शुरू हो गई है। खिलाड़ियों के लिए जद्दा में लग रही बोली के दौरान कुछ एक ऐसे खिलाड़ी रहे हैं जिनके ऊपर पैसों की धनवर्षा देखकर हर कोई दंग रह गया है। खासकर लोग टीम इंडिया से बाहर चल रहे ऑलराउंडर खिलाड़ी वेंकटेश अय्यर की रकम पर हैरान हैं। जी हां, केकेआर की टीम ने उन्हें तेईस करोड़ और पचहत्तर लाख की भारी भरकम धनराशि के साथ दोबारा अपने बेड़े में शामिल किया है। हालांकि अय्यर को इतनी बड़ी राशि में दोबारा फ्रेंचाइजी ने क्यों खरीदा है, इसके पीछे का कारण तो सिर्फ केकेआर ही जानती है। खैर, अगर बात करें IPL 2025 के नीलामी की लिस्ट की तो इस लिस्ट में पहला नाम तो वेंकटेश अय्यर का आता है। उन्हें केकेआर की टीम ने तेईस करोड़ पचहत्तर लाख रुपए की भारी भरकम रकम खर्च करके अपनी टीम में दोबारा वापस लिया है। वहीं दूसरी ओर चहल को पंजाब ने अठारह करोड़ की धनराशि में खरीद लिया है। वहीं अर्शदीप सिंह को लेकर पहले से भविष्यवाणी की जा रही थी कि आईपीएल की नीलामी में काफ़ी महंगे साबित हो सकते हैं, लेकिन उनके ऊपर सिर्फ अठारह करोड़ की बोली लगेगी, ये किसी ने सोचा नहीं था। पंजाब किंग्स की टीम ने उन्हें 18 करोड़ की धनराशि के साथ आरटीएम कार्ड का इस्तेमाल करते हुए फिर से अपने बेड़े में शामिल किया है। और अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के युवा स्पिनर नूर अहमद को सीएसके ने 10 करोड़ रुपए खर्च कर अपनी टीम में लिया है। वहीं बात करें केकेआर के सबसे महंगे बॉलर मिचेल स्टार्क की तो इस बार मिचेल स्टार्क को दिल्ली कैपिटल ने 11.75 करोड़ में खरीदा है, जो कि बेहद चौंकाने वाली बात है। वहीं सबसे भारी भरकम रिकॉर्ड तोड़ दाम पर पंजाब किंग की टीम ने केकेआर के एक्स कप्तान श्रेयस अय्यर को 26.75 करोड़ रुपए में खरीदा है। और अगर बात करें इस साल की नीलामी के सबसे महंगे खिलाड़ी की तो वो है ऋषभ पंत, जिन्हें लखनऊ सुपर किंग्स ने 27 करोड़ रुपए में खर्च कर अपनी टीम में लिया है।
Tatkal News Live के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए।